हेलो एवरीवन, मैं हूं Swadhin and welcome to our channel Riogreen. So दोस्तों, मैं अभी वीडियो चालू करूं उससे पहले डिस्क्लेमर देख लीजिए, एक एजुकेशनल वीडियो है और बाकी का चीज़ आप देख ही सकते हो। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है ये है Argulus, ठीक है। एक मछली का बीमारी होता है, पैरासाइट बीमारी होता है मछलियों का, तो उसको fish लाउस भी बोलते हैं या fish lice भी बोलते हैं। हिंदी में उसको जू बोलते हैं और I think Bengali में उसको उकुन बोलते हैं, ठीक है। तो ये बहुत कॉमन दिखता है, स्पेशली गर्मी के टाइम में तालाब में, अगर क्या कहीं तो ओवर क्राउडेड टैंक है, इसमें बहुत दिखता है ये ये पर्टिकुलरली बीमारी, ठीक है। ये आइदर ये फ्रेश वाटर में भी दिख जाता है, सॉल्ट वाटर में भी दिख जाता है, ठीक है। ये पर्टिकुलर Argulus स्पीसीज के कारण ये होता है, ठीक है। और अगर आप देखते हो ना, ये जो डिजीज़ है पर्टिकुलरली ये बहुत जल्दी स्प्रेड होता है, ठीक है। ये बहुत जल्दी स्प्रेड होता है और इसलिए अगर इसको हमने प्रॉपरली कंट्रोल नहीं किया तो ये बल बहुत ही बहुत ही फास्ट ये एक दूसरे को पकड़ लेता है और पूरा तालाब ख़राब कर देता है। पानी में आ जाते हैं, सारे मछली में आ जाते हैं और आपके तालाब में या टैंक में मॉर्टेलिटी दिखने को मिलता है, ठीक है दोस्तों। तो मैं जल्दी जल्दी में ख़त्म कर दूंगा ये पर्टिकुलर टॉपिक। अगर आप इसके सिम्टम्स देखोगे ना, ठीक है, तो अगर किसी मछली को अगर ये Argulus हो चुका है, ठीक है, तो आप देखोगे कि जो मछली का है मूवमेंट वो थोड़ा स्लो हो चुका है, ठीक है। फिर मछली खाना पीना लेना बंद कर दिया है और वीकनेस के कारण भी आपको दिखेगा कि मछली टहल रहा है ठीक से, अच्छे से चल नहीं पा रहा है, ठीक है मछली। और इसके बाद देखने को आपको मिलेगा ये जो मछली है ना, आपका बॉडी कहीं पे भी रगड़ रहा है, कोई भी जो भी टफ सरफेस होता है या आपके पॉन्ड के चा, चारों साइड में या पॉन्ड में कहीं पे लकड़े वकड़े कुछ भी है, उसमें अपने बॉडी को रब करते रहता है, क्योंकि ये जो लाइस वगैरह है ना, ये मछली का you know खून चूसते रहता है। इसके कारण मछली को बहुत इरिटेशन होता है, इसलिए मछली अपने बॉडी को रगड़ते रहता है कोई भी हार्ड चीज़ से, ठीक है दोस्तों। और ये जब हो जाएगा आपको ना, तभी मछली के बॉडी में आपको छोटे-छोटे you know brownish blackish brownish colour के आपको थोड़े-थोड़े पार्टिकल दिखेगा। आप जैसे आप एक पिक्चर में देख पा रहे हो, ठीक है। ये 1 से 3 सेंटीमीटर तक लंबाई होता है, ठीक है। और वो आपको आराम से मछली में दिख जाता है, मतलब अगर आप मछली को पकड़ते हो तो आपको आराम से दिख जाएगा, ठीक है। तो पहचान करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है इस पर्टिकुलर डिजीज़ को।
अगर आप जानना चाहते हो कि ये किस लिए होता है, इसके बहुत सारे कारण हैं। कुछ इंपॉर्टेंट कारण जो है, अगर कॉन्टामिनेशंस वाटर, मतलब अगर पानी में कोई भी एक पर्टिकुलर पानी में ये पर्टिकुलर प्रॉब्लम है, ठीक है, Argulus, अगर वो सेम पानी अगर दूसरे तालाब में आ जाते हैं, अगर वाटर एक्सचेंज का टाइम आता है क्या गलती से कोई एक तालाब का पानी दूसरे तालाब में लेके आते हैं, तो उसके चक्कर में ये डिजीज़ फैल जाता है, ठीक है। और सपोज कोई एक पर्टिकुलर तालाब में जहाँ पे Argulus मछली का बीमारी है और उसमें मछली को पक पकड़ा गया गया है नेट के थ्रू, नेटिंग के बाद उस नेट पे भी अगर ये Argulus रह जाता है ना, तो दूसरे नए तालाब में भी ये फैल जाएगा, ठीक है। तो प्रॉपर नेट को स्टरलाइजेशन करना है, ये प्रॉपर नेट को क्लीन करके ही दूसरे तालाब में यूज़ करना है। और सपोज आपके तालाब में सारे मछली अच्छे हैं या दूसरे तालाब से कुछ मछली है जिसमें ये डिजीज़ है, उधर से मछली पकड़ के आप नए तालाब में डालते हो, या आप हो सकते हैं कि दूसरे कोई पॉन्ड से मछली शिफ्ट कर रहे हो, कंटामिनेशन पॉन्ड से, उस मछली को अगर ये बीमारी है तो दूसरे नए नए वाले पॉन्ड में भी ये मछली को बीमारी हो जाएगा। तो कंटामिनेशन के थ्रू ये बहुत जल्दी फैलता है। और अगर आप कभी-कभी देखते हो आपके पॉन्ड हो या आपके टैंक हो, उसमें अगर बहुत ज़्यादा क्राउडेड मछली रहता है, ओवर क्राउडेड, ओवर फीडिंग, मछली को स्ट्रेस होना चालू होता है और बहुत गंदगी हो जाता है उस तालाब में, ठीक है, तो आपका ये Argulus होने का चांसेस बहुत बढ़ जाता है, ठीक है दोस्तों। और अभी इसका ट्रीटमेंट क्या है, टू बी वेरी स्पेसिफिक, अगर आप कुछ एंटीबैक्टीरियल वगैरह कुछ देते हो तो ये काम तो करेगा नहीं, क्योंकि पैरासाइटिक डिजीज़ है, ठीक है। तो उसके लिए आपको इंसेक्टिसाइडल देना पड़ता है। पहला जो आप दिख रहे हैं ना, ठीक है, ये है आपको डेल्टा मेथ्रिन, ठीक है। और दूसरे वाला आप दे, देख रहे हो जो साइफरमेथ्रिन, ये दोनों ही इसका डोज बहुत कम होता है, ठीक है। और ये अगर तालाब में आप यूज़ करते हो और इसको अगर रिपीट करते हो एवरी वीक, ठीक है, 2 से 3 बार, जैसे आपका एक्वा कंसल्टेंट बोलते हैं उसके हिसाब से, तो ये डिजीज़ आपको धीरे-धीरे कम होने लगता है, ठीक है। ये छोड़ के भी कुछ एडिशनल थेरेपी है। अगर आप देखते हो कि अगर जो आपका, अगर आप मछली को अगर आप नेट से एक जगह पे लेके आ सकते हो किसी भी कारण पे, और या तो पर्टिकुलर अगर टैंक आपका छोटा है, उसमें अगर आपको रॉ वाटर, सॉल्ट और वाटर के साथ अगर आपको बात दे सकते हो, नहीं तो पानी के साथ पोटेशियम परमैंगनेट सॉल्यूशन में मछली को अगर बात दे सकते हो, तो मछली को थोड़ा इम्प्रूवमेंट होगा और Argulus से भी थोड़ा उसको निजात मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। प्रिवेंशन मतलब अभी क्या-क्या हम चीज़ करेंगे तो ये थोड़ा रुक जाएगा या हम उसको रुका सकते हैं, ठीक है। पहले तो है जैसे मैं आपको पहले मैंने बताया था, अब जो भी फिशिंग नेट लाते हैं उसको पहले ठीक से क्लीन कर लो, स्टरलाइज कर लो, चाहे उसमें कोई दूसरे पॉन्ड का Argulus पहले से तो मौजूद नहीं है या दूसरे टाइप का कीटाणु या माइक्रोब जो भी है वो तो नहीं है, ये आपको देख लेना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप देखना आपके जो तालाब है बाहर से कोई बर्ड्स है या कोई एनिमल है, ठीक है, पंछी वगैरह बाहर से नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो ये भी किसी भी कंडीशन में इस टाइप की बीमारी कैरी करते हैं, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, आ, जब भी अगर आपको तालाब में कुछ बीमारी चालू होता है, आपको दिखता है कि वाटर पैरामीटर खराब हो रहा है, तो वाटर को एक्सचेंज किया करो, ठीक है। और फ्रेश पानी लाया करो, कोई दूसरे पॉन्ड का पानी अप, अपना पॉन्ड पे लेके लेके मत आया करो, ठीक है। और जो जो मेन जो और भी प्रॉब्लम होता है कि आप अगर आपके टैंक के जो अगर वाटर है उसको अगर प्रॉपरली मेंटेन नहीं करते हो, वाटर पैरामीटर ठीक से मैनेज नहीं करते हो, आपका you know pH, salinity, alkalinity, ammonia, nitrite, nitrate, ये जितने भी चीज़ें वाटर पैरामीटर्स इसको अगर प्रॉपरली आप मैनेज नहीं करते हो और अगर आपके पॉन्ड का अगर वाटर का पैरामीटर खराब होता है तो बहुत जल्दी ये सब बीमारी पकड़ लेता है मछली को, ठीक है। और जैसा है कि जो भी है मछली सिर्फ लाना और पॉन्ड में डाल देना ये आपका काम नहीं है। आपको देखना है कि आपके पॉन्ड में कितना पानी है, ठीक है, उसके हिसाब से ऑप्टिमम मछली कितना हम डाल सकते हैं, ठीक है, उसी के हिसाब से आप मछली को लाना, ठीक है। विदाउट कैलकुलेशन कोई भी टैंक कोई भी टैंक या कोई भी पॉन्ड में ओवर क्राउड मत करना मछलियों का, ठीक है दोस्तों। और दूसरी बात है कि सपोज किसी भी कंडीशन में आपके पॉन्ड में आर्गुलस ऑलरेडी है, ये बीमारी ऑलरेडी है, तो जब भी आप नेक्स्ट कल्चर करोगे ना, किसी भी कंडीशन में हो सकता है कि आपका क्रॉप्स खराब हो गया, जब नेक्स्ट कल्चर करोगे ना, उसका आपके पॉन्ड को क्या करना है कि पूरा पानी निकाल देना है, ठीक है। उसके बाद मिट्टी को भी थोड़ा आ, छान, मिट्टी को भी थोड़ा खंगाल देना है। उसके बाद जो बॉटम आता है ना, उसको ठीक से धूप से ना दो हफ्ता ठीक से धूप पे रखना है। जब धूप धूप से एकदम पूरा सूख जाए, ठीक है, उसके बाद पॉन्ड के जो बॉटम है उसमें चूना लगाना है, चूना और ब्लीचिंग का छिड़काव करना है, ठीक है। ये जब छिड़काव हो जाता है और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालना चालू करो और ठीक है, और उसके बाद आप कॉपर सल्फेट फिर से ऐड करो, ऐड करके और भी एक हफ्ता रखो। रखने के बाद ऐसे करके आपके जब 2-3 हफ्ता हो जाएगा, उसके बाद आप नया वाटर आ, उसमें डालो आपके पॉन्ड में। उसके बाद सारे वाटर पैरामीटर फिर से चेक करो, जब आपको दिखेगा कि सारे वाटर पैरामीटर ठीक है, उसके बाद ही आप नया मछली उस पॉन्ड पे लेके आना, ठीक है। ये सब चीज़ अगर आप करते हो तो हो सकता है कि आर्गुलस से आपको थोड़ा राहत मिल ही जाएगा, ठीक है। और ये ज, ये बेसिक वीडियो तो मैं बहुत ज़्यादा लंबा और बहुत टेक्निकल पे नहीं जा रहा हूँ, तो थोड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड मैंने बनाया। आशा करता हूँ आप लोग सबको ये सारी इन्फॉर्मेशन पसंद आया है, ठीक है। Thank you so much, have a nice day.